पिछली क्लास में हम लोगों ने Chemical kinetics में ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन के बारे में बातचीत की थी। तो आज हम लोग सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को पढ़ेंगे। खैर सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स तो ठीक ठीक इम्पोर्टेंस रखती है, मतलब इसमें जो सवाल आते हैं वो डायरेक्टली फार्मूला बेस्ड सवाल आते हैं। मतलब आपने वैल्यू पुट की, फॉर्मूले में आंसर निकाला, और जो मैं कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊंगी उससे रिलेटेड थोड़े बहुत सवाल। लेकिन अगर मैं सेकेंड ऑर्डर को हटा दूं तो आप लोगों के पास जो थर्ड ऑर्डर या फिर जो fourth order and so on जितनी भी हायर ऑर्डर काइनेटिक्स हैं उनमें सवाल नहीं आते हैं। ठीक है, उनके अगर सवाल पूछे जाते हैं तो वो जनरलाइज्ड वे में पूछे जाते हैं। जनरलाइज्ड वे में पूछे जाते हैं यानी कि एक जनरल इक्वेशन हम बनाएंगे एंथ ऑर्डर के लिए, और उस जनरल इक्वेशन के हिसाब से कि फोर्थ ऑर्डर के लिए फिर ऐसा यूनिट क्या होगी, सेवेंथ ऑर्डर के लिए फिर बताइए ग्राफ किस तरीके का, इस तरीके का कुछ generalise. Otherwise higher order kinetics आप लोगों को उतनी डिटेल में नहीं पढ़नी है। खैर सेकेंड ऑर्डर भी पूरी तरीके से डिटेल में नहीं पढ़नी है, क्योंकि कुछ न्यूमेरिकल सेकेंड ऑर्डर में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं फार्मूला बेस, ताकि वो तुम बना सको, इसीलिए बताया जा रहा है। और सेकेंड ऑर्डर को पढ़ने के बाद ही तुम सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स क्या होती है ये सीख पाओगे, इसीलिए सेकेंड ऑर्डर पढ़ाया जा रहा है, है ना। एक ज़ीरो ऑर्डर होता है सिलेबस में, एक फर्स्ट ऑर्डर होता है और एक सूडो ऑर्डर होता है। तो सूडो आया कहाँ से, ठीक है, उस सूडो के उत्पन्न, अ, मतलब क्या कहते हैं, उसके बर्थ को समझने के लिए बेसिकली हम लोगों को सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़नी होती है। अब देखो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को हम बेसिकली दो पार्ट्स में क्लासीफाई करेंगे। ऐसे तो भैया अनगिनत पार्ट्स हो सकते हैं, लेकिन मैं दो पार्ट्स या दो क्लासिफिकेशन आपको बता रही हूँ। पहला क्लासिफिकेशन जो होगा हमारे सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स का, वो देखो कुछ ऐसा होगा कि जो आपका रिएक्शन है उस रिएक्शन में मात्र एक ही रिएक्टेंट है, ओनली वन रिएक्टेंट, यानी कि A is getting converted into a product, खत्म बात, ठीक है। अच्छा, फिर दूसरा केस पता है इसमें क्या होता है? दूसरा केस आप लोगों का कुछ इस तरीके का होगा कि वहाँ पर आप लोगों को रिएक्शन में दो रिएक्टेंट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि A plus B ये कन्वर्ट हो रहा है किस चीज़ में, आपके प्रोडक्ट में, बराबर। वैसे तो A plus B plus C ये वाला भी एक केस हो सकता है, बट खैर हम लोग सिर्फ यही दो केसेस बनाकर चलेंगे, ठीक है। अच्छा, फिर ये जो एक केस होता है कि दो रिएक्टेंट है और दोनों के दोनों रिएक्टेंट मिलकर प्रोडक्ट बना रहे हैं, इस पर्टिकुलर केस नंबर टू को फर्दर दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया जाता है। अगेन ठीक है, फिर से इसको कितने पार्ट्स में क्लासीफाई कर दिया जाता है? फिर से दो। पहला पार्ट जो होता है उस पार्ट में हम लोग ये बात करते हैं कि आपने जो ये ए और बी जो ये दो रिएक्टेंट्स लिए हैं, ये दोनों रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन सेम है, यानी कि concentration of reactant A and concentration of reactant B ये आपस में सेम है, या फिर प्रेशर दिया है तो प्रेशर के टर्म्स में, अदरवाइज कंसंट्रेशन के टर्म्स में। या फिर दूसरा केस यहाँ पे ये बनता है कि यहाँ पे आपने जो ये दो रिएक्टेंट्स लिए हैं, इन दोनों रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन सेम नहीं है। क्लियर है केसेस के बारे में क्या बातचीत कर रही हूँ मैं? ठीक है, तो मैं तुम्हें बता दूँ कि ये जो हम लोग सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के दो क्लासिफिकेशन किए ना, एक क्लासिफिकेशन मैंने कर दिया केस नंबर वन और दूसरा मैंने क्लासिफिकेशन कर दिया केस नंबर टू। फिर केस नंबर टू के हमने दो पार्ट्स कर दिए, एक पार्ट ए और एक पार्ट बी। तो यहाँ पे एक पॉइंट है जो तुम्हें याद रखना है कि जो रिजल्ट हम लोग केस नंबर वन के को लेकर डिराइव करेंगे, वही सेम रिजल्ट हमें केस नंबर टू के ए पार्ट से मिलेगा। यानी कि कि रिजल्ट ऑब्टेन्ड, अगर मैं इस बारे में रिजल्ट ऑब्टेन मतलब जो भी डेरिवेशन आपको मिलेगा, जो भी ग्राफ्स आप बनाओगे, ठीक है, result obtained from case number one, ठीक है, एंड केस नंबर टू का ए, ये दोनों के दोनों बेसिकली आप लोगों के कैसे रहने वाले हैं, आप लोगों के सेम रहने वाले हैं। जो points discussion case number one में होगा वही सेम पॉइंट, वही same formula case number two के ए में डिस्कस होगा। क्यों वो मैं बता दूंगी, बट खैर अभी फ़िलहाल डिराइव करना शुरू करते हैं। तो केस नंबर वन का डेरिवेशन देखते हैं। तो इन जनरल चलिए मान के चलिए कि आपके पास एक रिएक्टेंट है ए, ये कन्वर्ट हो रहा है किसमें, प्रोडक्ट में। ठीक है, ये हमारा एक रिएक्टेंट है ए जो कि किसमें कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट पी में। अब मुझे इसका रेट लिखना है, तो पहले तो मैं इसका डिफरेंशियल रेट लिख लेती हूँ। तो अगर मैंने इसका डिफरेंशियल रेट लिखा तो रेट मेरे पास डिफरेंशियल फॉर्म में क्या होगा, minus of D A upon में डी टी। देखो तुम ये ऑब्जर्व करोगे मैं कहीं स्क्वायर ब्रैकेट लगा रही हूँ, मैं कहीं स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लगा रही हूँ, तो दोनों चलता है। कंसंट्रेशन को आप स्क्वायर ब्रैकेट लगाओ नहीं लगाओ चलता है, बट आदत हो जाती है ना केमिकल इक्विलिब्रियम से स्क्वायर ब्रैकेट लगाने की, तो हो जाती है। बट कैसा है कि बार बार इस तरीके का स्क्वायर ब्रैकेट लगाकर चलते जाओ, लिखते जाओ, कई बार पॉसिबल नहीं होता। तो अगर स्क्वायर ब्रैकेट कहीं स्किप भी होता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, और दूसरा रेट लिखने का हमारा तरीका क्या होता है, रेट लॉ के according, rate is equals to K times the concentration of A. अब क्योंकि ये सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है इसीलिए यहाँ पे क्या आ जाना है, स्क्वायर आ जाना है, बराबर, ओके। फिर आपको तो पता ही है स्टेप्स वगैरह क्या होती हैं, दोनों रेट अब अलग तो हो नहीं सकते, एक ही पर्टिकुलर रिएक्शन है, उसी रिएक्शन के दो अलग-अलग तरीकों से निकाले हुए रेट्स अलग तो आएंगे नहीं, सेम ही आएगा ना।
तो ये दोनों को हमने इक्वेट किया। फिर जो कि हम करते हैं वेरिएबल सेपरेट करते हैं, तो चलो हमने वेरिएबल आप लोगों का सेपरेट कर दिया, डी ए अपॉन में ए का स्क्वायर इक्वल्स टू आप लोगों का के और यहाँ पे डी टी। और तुम तो जानते हो कि के कांस्टेंट है, उसको इंटीग्रेट नहीं करेंगे तो ये इस तरीके से के इंटीग्रेशन के बाहर। लिमिट्स पुट करनी है। आप इतने दिनों से सेकेंड ऑर्डर से पहले ज़ीरो ऑर्डर पढ़ चुके हो, फर्स्ट ऑर्डर पढ़ चुके हो, तब तो लिमिट्स के बारे में आइडिया हो ही गया होगा। ये ज़ीरो से लेकर टी और ये हो जाएगा ए नॉट से लेकर ए टी। जहाँ पे ए नॉट का मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो ए नॉट में लिखा है इसका मतलब होता है इनिशियल कंसंट्रेशन, कि जब रिएक्शन शुरू हुई थी उस वक्त कंसंट्रेशन कितनी थी। और यहाँ पे जो ये ए टी होता है, इस ए टी का मतलब क्या होता है कि आफ्टर टाइम टी, मतलब 10 मिनट बाद, ठीक है, 5 मिनट बाद, 6 मिनट बाद, मुझे नहीं पता कितने मिनट बाद कितना बचा, बराबर कितना बचा आप लोगों के पास, कितनी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बची, that is basically known as आप लोगों का what eighty. वो हम लोगों का क्या कहलाता है, एटी कहलाता है। डन ये कहानी। अच्छा चलिए अब इंटीग्रेट करना है तो मेरे से ज़्यादा बेहतर इंटीग्रेट करना तो तुम्हें आना चाहिए, है ना, मैथ्स के पकड़ में हो, मैथ्स के साथ हो, तो इंटीग्रेशन करें क्या होगा बताओ। Minus one upon x square का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस छोड़ दो, चलो माइनस साइन जैसी थी उसको मैं बाहर रख लेती हूँ। वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन अपॉन एक्स, है ना, तो यानी कि इसका इंटीग्रेशन होगा माइनस वन अपॉन ए, और यहाँ पे लिमिट्स होंगी हमारी ए ज़ीरो से लेके कहाँ तक, ए टी तक, इक्वल टू के टाइम्स इसका इंटीग्रेशन तो टी, और यहाँ पे जो लिमिट्स पुट हो रही हैं ज़ीरो से लेकर कहाँ तक, टी तक। डन। अच्छा क्या बन गया यहाँ से फॉर्मूला क्या बन गया, लिमिट्स वगैरह सब पुट कर दो, वन अपॉन ए टी, ठीक है, minus one upon A naught. मैं बेसिक मैथ्स कर रही हूँ, ठीक है, बेसिक मैथ्स, तो मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से लिमिट्स वगैरह पुट करना, माइनस साइन के यहाँ गई क्या गई, ये सब बच्चों जैसी चीज़ें मुझे तुम्हें बताने की नीड है, क्योंकि इतना मैथ्स तुम्हें आना चाहिए। तो one upon A T minus one upon क्या बन गया, A naught is equals to K T. ये फॉर्मूला आ गया हमारे पास भैया काय का, सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स का। लो बढ़िया, वो भी कब, जब हमारे पास क्या हो, सिर्फ एक रिएक्टेंट हो, ठीक है, हमारे पास कितना हो, मात्र एक रिएक्टेंट, उस वक्त के लिए हमारे पास ये फॉर्मूला निकल कर आ चुका है। क्या तुम्हें याद है जब हमने फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ी थी पहले दिन, तो उस दिन हमारा फॉर्मूला लॉग के टर्म्स में आया था, A T upon A naught, sorry A naught upon A T. फिर उसके बाद हम लोगों ने जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ी, तो उसमें भी हम लोगों का फॉर्मूला क्या आया था, A naught minus A T is equals to K T. तो आज ये हमारे पास एक तीसरा फॉर्मूला आ गया।
ठीक है, कब? जब हमारे पास मात्र एक रिएक्टेंट हो तब, मात्र जब हमारे पास एक रिएक्टेंट हो तब। अब बातचीत देखो कुछ ऐसी चलती है कि मैडम आपने केस नंबर टू का जो पहला पार्ट था, आपने उस केस नंबर टू के पहले पार्ट को जहाँ पे दो दो प्रकार के रिएक्टेंट्स इन्वॉल्व थे, ठीक है, क्या थे आपके पास, दो दो प्रकार के रिएक्टेंट्स इन्वॉल्व थे ना, A plus B is giving you a product, तो वहाँ वाले रेट मतलब उस वाले रिएक्शन का और इस वाले रिएक्शन के फॉर्मूले को आपने सेम क्यों कहा? तो वहाँ पे हमारी कंडीशन क्या थी कि दोनों की दोनों रिएक्शंस में, ठीक है, दोनों की दोनों रिएक्शंस में क्या होगा, आप लोगों का कंसंट्रेशन, दोनों जो रिएक्टेंट्स हैं दोनों के इसमें कंसंट्रेशन हमें कैसी रखनी है, सेम। यानी कि मैं ये लिख सकती हूँ concentration of A equal to concentration of B, यानी कि मैं ये लिख सकती हूँ कि देयरफॉर आपके पास जो कंसंट्रेशन बेसिकली आ रही है रिएक्टेंट की, वो दो अलग अलग रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन ना लिखते हुए उसको हम ऐसे लिख सकते हैं रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन इक्वल टू ए का स्क्वायर या फिर बी का स्क्वायर लिख सकते हो ना, किसी दोनों क्योंकि सेम है। तो वैसे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या होती है, concentration of A into let say ऐसी ऐसी लिखते ना आप रेट, रेट के वक्त आप ऐसे ही लिखते rate equal to K times the concentration of A into concentration of B. अब क्योंकि ए और बी आपके इक्वल हैं तो इस तरीके से मैं इस ये लिख सकती हूँ आप लोगों का rate, rate of reaction equal to K times of A square या फिर rate of reaction equal to K times of B square. तो तुम्हें नहीं लगता हमने इस डेरिवेशन को करते वक्त भी तो ए स्क्वायर ही करके किया था, इसीलिए दोनों का यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलता है, सेम चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। ठीक है, इसीलिए केस नंबर टू और केस नंबर टू का ए पार्ट और जो हमने केस नंबर वन बनाया था कि अगर हमारे पास एक ही रिएक्टेंट हो, ये दोनों में कैसा आपको सेम रिजल्ट मिलता है। खैर चलिए पहले अभी कुछ बातचीत कर लेते हैं। वो जो केस नंबर टू का बी पार्ट है ना, जब दोनों रिएक्टेंट्स अलग-अलग होते हैं तब क्या होता है, उस पर हम सबसे आखिरी में बात करेंगे, क्योंकि उस केस पे बातचीत ही इसीलिए की जा रही है ताकि हम लोग सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स को पढ़ सकें और हम लोगों का कोई एम नहीं है उस पर्टिकुलर चीज़ को पढ़ने का। हमारा एम उसको पढ़ने का सिर्फ और सिर्फ इतना है ताकि हम सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ सकें, सीख सकें, इसीलिए वो चीज़ तुम्हें सिखाई जा रही है। अदरवाइज उसकी कोई महत्वता, कोई इंपॉर्टेंस तुम्हारी लाइफ में नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या जानते हो तुम सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के बारे में? तो सबसे पहली चीज़ आपको यूनिट लिखते आनी चाहिए, ऐसा ही यूनिट लिखते आनी चाहिए। तो उसके लिए आपको जनरल फॉर्मूला पता होना चाहिए यूनिट का। तो जनरल फॉर्मूला क्या होता है यूनिट का, हम लोग जानते हैं आप लोगों का मोल, ठीक है, मोल की पावर में कितना होता है, वन माइनस एन लीटर, उसकी पावर एन माइनस वन, और उसके बाद क्या होता है टाइम, और टाइम की पावर में माइनस वन। अब क्योंकि ये सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है तो यहाँ पर जो एन की वैल्यू है वो कितनी रही होगी, टू रही होगी। सो देयरफॉर अगर कोई मुझे अब यहाँ से यूनिट के बारे में कमेंट करने को कहेगा तो क्या मैं इसको लिख सकती हूँ मोल की पावर में माइनस वन?
ठीक है, लीटर की पावर में वन और टाइम की पावर में तो खैर माइनस वन रहेगा ही रहेगा। डन। ये है हम लोगों की यहाँ पे एसआई यूनिट, ये हम लोगों की क्या है यहाँ पे एसआई यूनिट। ये पहला डिस्कशन जो हर एक इंसान को पता होना चाहिए, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के बारे में। दूसरा, आपको सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के एग्जाम्पल्स पता होने चाहिए। जैसे मैंने हर वीडियो में, हर क्लास में तुम लोगों को चाहे सूडो, अ, फर्स्ट ऑर्डर पढ़ाया हो, चाहे ज़ीरो ऑर्डर पढ़ाया हो, हमेशा देखना मैंने तुम लोगों को एग्जाम्पल्स बताए हैं कि इस एग्जाम्पल में ऐसा, यहाँ पर वैसा, ये वो, हमेशा तुमको बताया है, है ना। तो वो एग्जाम्पल्स कौन से हैं, आप किस पर्टिकुलर चीज़ को सूडो, अ, मतलब सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के अंतर्गत आप रखोगे, तो शायद तुम्हें पता होगा कि अगर हमारे पास ओजोन है और ओजोन को अगर हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं O2 में, बैलेंसिंग कर लेना तुम, चलो मैं ही कर देती हूँ, टू और यहाँ पे three, this is an example of second order kinetics, ठीक है। अगर आपके पास इथेन है, सॉरी आप लोगों के पास क्या है, इथीन है, सी टू एच फोर, और आप उसमें एच टू ऐड कर रहे हो, मतलब हाइड्रोजन ऐड कर रहे हो, तो वो क्या बन जाता है, कन्वर्ट हो जाता है इथेन में, सी टू एच सिक्स में, ठीक है। अच्छा, एच टू को ऐड करना is basically known as hydrogenation. जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तुम लोगों ने अभी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन पढ़ रहे हो, उसमें ये चीज़ देखी होगी कि डबल बॉन्ड के अक्रॉस किस तरीके से हम ऐड करते हैं। तो सी टू एच फोर मतलब अल्कीन हुआ, उसमें भी डबल बॉन्ड होगा, तो आप क्या करते हो, डबल बॉन्ड को तोड़ते हो, दोनों कार्बन के आजू बाजू एक एक एच ऐड कर देते हो। This is known as hydrogenation, this is an example of second order kinetics, है ना। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के। खैर ऐसे और भी एग्जाम्पल्स मिल सकते हैं तुम लोगों को, बट ये कुछ पॉइंट्स हैं जो तुमको पता होने चाहिए। उतना ये इंपॉर्टेंट नहीं है जीरो और फर्स्ट ऑर्डर के जैसा, बट जो है उतना तो कम से कम पढ़ लें। नेक्स्ट चीज जो आपको हमेशा पढ़नी चाहिए वो होता है half life time. Half life time आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, चाहे आप कोई भी काइनेटिक्स पढ़ो, first order, second order, zero order, nth order, कोई भी। तो हाफ लाइफ के लिए हम करते क्या है, अब हाफ लाइफ का डिफाइन तो तुम सबको पता है कि आखिर हाफ लाइफ हम किस बला को कहते हैं, बट हाफ लाइफ को डिराइव कैसे करते हैं। तो हाफ लाइफ को डिराइव करने के लिए हमें कुछ नहीं करना पड़ता है। जब आप टी की वैल्यू ज़ीरो लेते हो, ठीक है, तो उस वक्त आप लोगों का जो ए not concentration को ना आप ए नॉट ले लेते हो, लेकिन जब आप T equal to T half, मतलब जब आप टाइम को टी हाफ लेते हो, तब आपको अपने ए टी को ए टी ना लेते हुए उसको ए not by two लेना पड़ता है। क्यों लेना पड़ता है, ये फर्स्ट ऑर्डर में सिखाया हुआ है, है ना। अच्छा, तो ऐसे केस में अगर मैं टी हाफ के बारे में कमेंट करूँ या टी हाफ के बारे में अगर मैं बातचीत करूँ, तो टी हाफ के बारे में हमारी बातचीत किस प्रकार से हो जाएगी। जैसे फॉर्मूला क्या है, वन अपॉन ए टी, तो वन अपॉन ए टी ना लिखते हुए उसे क्या लिखेंगे, one upon A naught upon two, minus में क्या आएगा, वन अपॉन ए नॉट, और इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, के टाइम्स ऑफ टी।
बराबर। तो इस चीज़ को सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं two upon A naught minus आप लोगों का वन, मतलब डायरेक्टली मैंने लिख दिया, समझ जाओ, इक्वल टू के टी। अच्छा, के टी ना लिखते हुए इसको टी हाफ लिख दूँ, यानी कि फिफ्टी परसेंट रिएक्शन को कंप्लीट होने में कितना वक्त लग रहा है। तो यहाँ से शिक्षा क्या मिलती है कि फिफ्टी परसेंट रिएक्शन को कंप्लीट होने के लिए जो वक्त लग रहा है वो है ये, ये यानी कि ये टी हाफ का फॉर्मूला है। अगर तुम्हें थोड़ा सा भी याद हो तो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में टी हाफ का फॉर्मूला आया था zero point six nine three divided by K, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स का जो हाफ लाइफ टाइम था वो इंडिपेंडेंट था किस चीज़ के, इनिशियल कंसंट्रेशन के, कि इनिशियल कंसंट्रेशन क्या है उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। आपका जो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स था, जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स का जो टी हाफ लाइफ टाइम था वो कितना था, A naught upon two K, यानी कि टी हाफ का ए नॉट के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप था। और यहाँ पे इस पर्टिकुलर फॉर्मूले को देखो जरा, आपको आपके टी हाफ के साथ कैसा रिलेशनशिप दिख रहा है ए नॉट का। ए not denominator में है, यानी कि मैं ऐसा लिख सकती हूँ T half is inversely proportional to one, मतलब ए नॉट. इसका मतलब अगर आप इनिशियल कंसंट्रेशन आप बढ़ाओगे, ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि अगर आपने इनिशियल कंसंट्रेशन को बढ़ाया तो जो आप लोगों का टी हाफ होता है, मतलब रिएक्शन को आधा कंप्लीट होने में, मतलब उसके रिएक्टेंट्स को आधा कंज्यूम होने में जो वक्त लगता है वो आपका क्या होने लगेगा, घटने लगेगा। इनिशियल कंसंट्रेशन को आप बढ़ाओगे तो जो आपको वक्त लगता है वो आप लोगों को क्या होने लगेगा, कम लगने लगेगा, क्योंकि ये लोग आपस में कैसे हैं, इन्वर्सली रिलेटेड है, डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, ये लोग आपस में कैसे हैं, इन्वर्सली। इवन तुम ये पढ़ोगे अभी जब मैं तुम्हें एंथ ऑर्डर काइनेटिक्स के लिए जनरल फॉर्मुलेज लिखवाऊंगी, तुम ये जानोगे कि फर्स्ट ऑर्डर तो इंडिपेंडेंट थी, आपकी जो जीरो ऑर्डर थी वो डायरेक्टली डिपेंडेंट थी इनिशियल कंसंट्रेशन पे। फ्रॉम सेकेंड ऑर्डर ऑनवर्ड्स जो आपके नेक्स्ट हायर ऑर्डर्स आते हैं, third, fourth, fifth, six, seven, इसमें हमेशा जो टी हाफ होता है वो इनिशियल कंसंट्रेशन के इन्वर्सली होता है। किसी में सेकंड पावर में होता है, किसी में थर्ड पावर में होता है, बट रहता हमेशा इन्वर्स ही है। यानी कि सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के ऑनवर्ड से आप लोगों के टी हाफ का इनिशियल कंसंट्रेशन के रिस्पेक्ट में जो मतलब पैटर्न है वो कैसा वाला शुरू हो जाता है, इन्वर्स वाला पैटर्न शुरू हो जाता है। तुम मतलब कोरिलेट कर पा रहे हो किस तरीके से फर्स्ट ऑर्डर पढ़ा, किस तरीके से सेकंड ऑर्डर पढ़ा और किस तरीके से हमने सेकंड ऑर्डर पढ़ा है भी। तो इस तरीके से कंपैरिजन करते करते हम लोग अपनी गाड़ी को क्या कर रहे हैं, आगे चला रहे हैं। चलो नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग अभी शुरुआत करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लोगों का क्या है, नेक्स्ट पॉइंट बहुत ही प्यारा है। तुम्हें याद होगा अगेन पुराने दिनों की बात, जब आपको फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ाए थे तो उसमें फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में हमने क्या बातचीत की थी कि आ, मतलब इक्वल टाइम इंटरवल अगर रिएक्टेंट को दिया जाए तो रिएक्टेंट का परसेंटेज वाइज आपको क्या देखने को मिलता है, इक्वल डिक्रीमेंट देखने को मिलता है, मतलब परसेंटेज वाइज वो लोग इक्वली डिक्रीज होते हैं। और अगर मान लेते हैं मैं परसेंटेज वाइज बात नहीं करती हूँ तो नॉर्मल रिएक्टेंट कैसे डिक्रीज हो रहा है इस टर्म में अगर मैं बातचीत करती हूँ तो हम लोग ने कहा था कि वो टर्म्स आपस में जीपी फॉर्म करती हैं। फिर हमने ज़ीरो ऑर्डर पढ़ा तो हमने कहा वही सेम टर्म्स आपस में एपी फॉर्म करती हैं। अब हम लोग पढ़ रहे हैं सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को, तो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स में तुम्हें बता दूँ कि जो कंसंट्रेशन होती है किसकी, ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है, concentration of reactant in equal time. अब अगर आप इक्वल टाइम दोगे तो रिएक्टेंट की जो कंसंट्रेशन है जो डिक्रीज हो रही है वो क्या फॉर्म करती है, उसके जो टर्म्स होते हैं वो क्या फॉर्म करते हैं, एचपी फॉर्म करते हैं। अब ये एचपी क्या है, हॉर्स पावर कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम। ये एचपी मैथ्स वाला एचपी है जो तुमने मैथ्स में पढ़ा होगा, हार्मोनिक प्रोग्रेशन। इसे क्या कहते हैं हम लोग, हार्मोनिक प्रोग्रेशन। जैसे एपी मतलब होता है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, जीपी मतलब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, एचपी भी आपने मैथ्स में डेफिनेटली पढ़ा ही होगा जिसका मतलब होता है हार्मोनिक प्रोग्रेशन, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, हार्मोनिक प्रोग्रेशन। खैर मैथ्स के टीचर आपको ज़्यादा बेहतरीन तरीके से समझा पाएँगे कि what do you mean by the term harmonic progression, but right now मैं कोशिश करती हूँ एचपी को मीनिंग इसका एक्सप्लेन करने की, भैया कि आखिर एचपी आप कहते किसके, क्या मतलब कहते किस चीज़ को। तो देखो एचपी को अगर हम लोग समझने की कोशिश करें मैथ्स के केस में, तो ऐसे केस में आपको एचपी के साथ साथ एपी क्या होता है आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो क्या होता है भैया ये एपी, ये तो आई थिंक टेंथ स्टैंडर्ड तक मैथ्स में सभी लोगों ने पढ़ा है। तो मान लेते हैं अगर आपके पास कुछ टर्म्स हैं, आपके पास लेट से कुछ टर्म्स हैं, ये टर्म्स क्या कर रहे हैं, ठीक है, ये जो टर्म्स हैं ये क्या कर रहे हैं आप लोगों के ऑलरेडी एपी में है, ठीक है, बराबर बराबर ये आप लोगों के क्या है ऑलरेडी एपी में है, ठीक है, ये लोग क्या है ऑलरेडी आप लोगों के क्या है एपी में है। अच्छा ठीक है, ये लोग ऑलरेडी क्या है एपी में है, ठीक है। तो ऐसे में ये टर्म्स आप लोगों के ऑलरेडी, ऑलरेडी किस फॉर्म में है, एपी में है। अब एपी मतलब क्या, एक टर्म और दूसरे टर्म के बीच में कॉमन डिफरेंस होना चाहिए, बराबर, ओके। और अगर ऐसे टर्म्स जो ऑलरेडी एपी में है, अगर आप उन्हीं टर्म्स का रेसिप्रोकल ले लो, अगर आप उन्हीं टर्म्स का क्या ले लो, एपी वाले टर्म्स का आप क्या कर लो, रेसिप्रोकल्स ले लो। रेसिप्रोकल मतलब समझता है ना, उल्टा है ना। तो जब आप उल्टा ले लोगे और उल्टा करने के बाद एक सीक्वेंस तैयार करो, जैसे two four six eight ten ऐसा लिखा है, तो ये एपी में है तो इसको क्या लिख दिया, one by two, one by four, one by six, one by eight ऐसा। तो आपने जो सीक्वेंस क्रिएट हुआ उस पर्टिकुलर सीक्वेंस को ही बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का एचपी कहते हैं।
ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? एचपी। तो अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में एचपी को डिफाइन करना चाहूँ तो बेसिकली एचपी क्या होता है? ये रेसिप्रोकल होता है। किस चीज़ का रेसिप्रोकल होता है? आप लोगों के एपी का। ठीक है, रेसिप्रोकल ऑफ एपी, मतलब जो सीक्वेंस क्रिएट हो रहा है एपी का रेसिप्रोकल कर कर उसको ही हम लोग क्या कहते हैं? एचपी कहते हैं। होप सो तुम्हें ये बात समझ में आई हो। खैर लेट से बाकी एचपी की डिटेल बातचीत के लिए मैथ्स की क्लासेस को काइंडली रेफर करिए, है ना। इसमें मैं ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मेरा उतना कमांड नहीं है ना, मेरा तो केमिस्ट्री में कमांड है बताओ, तो फिर मैं मैथ्स में क्यों बातचीत करूँ। और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होंगी एचपी के बारे में, बट हमें उतने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ मैंने सिर्फ इसलिए बताई कि कोई याद नहीं है किसी को एचपी क्या होता है, और उसको इस क्लास में मैं बताना शुरू कर दूँ कि अच्छा ये पर्टिकुलर सीक्वेंस को एचपी कहते हैं, तो कुछ समझ नहीं आएगा ना, फिर तो रट्टा मारना हो जाएगा, इसीलिए ये बताया है, है ना। जैसे जब मैंने जीपी पढ़ाया था तो मैंने जीपी के बारे में भी कमेंट किया था, अभी एचपी पढ़ा रही हूँ तो एचपी के बारे में भी कमेंट कर रही हूँ। चलो आगे आ जाओ। तो ये जो मतलब कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट को अगर आप इक्वल टाइम इंटरवल प्रोवाइड करो तो ये लोग क्या फॉर्म करते हैं? एचपी फॉर्म करते हैं। कैसे फॉर्म करते हैं? फॉर एग्जाम्पल हमने एक चार्ट बनाया टाइम, और दूसरी तरफ हमने चार्ट बनाया किसका, आप लोगों के किसका, वन अपॉन कंसंट्रेशन का। किसका? वन अपॉन कंसंट्रेशन का। ध्यान रखना कंसंट्रेशन का नहीं, वन अपॉन कंसंट्रेशन का, रेसिप्रोकल का। हम लोग अभी मैथ्स पढ़ेंगे, मैथ्स कन्वर्स। देखो अगर टाइम आपने जीरो सेट करके रखा है तो उस जीरो टाइम पर आपके पास वन अपॉन एटी कितना होगा, मतलब कितना बचा, ये मैं पूछ रही हूँ। तो टाइम इक्वल टू जीरो पे तो रिएक्टेंट खत्म ही नहीं हुआ होगा, और अगर रिएक्टेंट खत्म ही नहीं हुआ होगा तो मैडम बचने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ऑब्वियसली उस वक्त आप लोगों का जो इनिशियल कंसंट्रेशन है वही वन अपॉन एटी होगा। मतलब ये मैं लिख सकती हूँ, कुछ खत्म ही नहीं हुआ ना, जो कंसंट्रेशन है इनिशियल कंसंट्रेशन जो है वही आप लोगों की उस वक्त है, है ना, तो वन अपॉन ए नॉट ही है। अच्छा, फिर जब हम लोग बात करते हैं किसकी, हम लोगों ने बात करना शुरू की लेट से टाइम टी की, जीरो से हम टी टाइम पर आ गए, पाँच मिनट दस मिनट कितना भी आ सकते हो। तो जब हम जीरो से टी टाइम पर आ गए तो उस वक्त आपके पास वन अपॉन एटी की कितनी वैल्यू है, तो आप कहोगे कि one upon A naught plus K T है। कैसे पता चला one upon A naught plus K T है? ये देखो ना ऊपर फॉर्मूला डिराइव किए हैं ना वन अपॉन एटी को कैलकुलेट करने का, चेक करो, ये देखो फॉर्मूला इसलिए तो डिराइव किए हैं, ऐसे पता चला, ठीक है। अच्छा, अब मैंने टाइम इंटरवल कितना रखा है, जीरो से टी, टी टाइम इंटरवल। तो अब टाइम इंटरवल कितना रखते हैं, टू टी रखते हैं। बताओ टू टी टाइम इंटरवल रखोगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, one upon A T, one upon A naught plus two times of K T. अगर मैं थ्री टी टाइम इंटरवल रखूँ तो यानी कि one upon A naught plus three times of K T. एक बात बताऊँ, क्या इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस कैलकुलेट करो, डी कितना आता है इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस, के टी आता है। इन दोनों के बीच का कॉमन डिफरेंस कैलकुलेट करो, कितना आता है, मतलब डिफरेंस कैलकुलेट करो, नॉट कॉमन डिफरेंस, ये अगेन के टी आता है। यहाँ पे इन दोनों के बीच का निकालिए, ये डिफरेंस भी कितना आता है, के टी आता है। इसका मतलब मैं ये कमेंट कर सकती हूँ कि जो वन अपॉन कंसंट्रेशन जो है, जो वन अपॉन कंसंट्रेशन के जो टर्म्स हैं, ये टर्म्स में कॉमन डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है के टी का, है ना। आपको एक कंसंट्रेशन और दूसरी कंसंट्रेशन के टर्म्स के बीच में कॉमन डिफरेंस कितने का देखने को मिल रहा है, के टी का देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये जो वन अपॉन कंसंट्रेशन है, इसने क्या किया होगा, इसने वन अपॉन कंसंट्रेशन ने एपी फॉर्म किया होगा, इसने वन अपॉन कंसंट्रेशन ने क्या किया होगा, एपी फॉर्म किया होगा। सो देयरफॉर अगर मैं रेसिप्रोकल ले लूं, किसका रेसिप्रोकल ले लूं, अबोव एपी का, ये जो ऊपर एपी क्रिएट हुई, किसकी एपी, वन अपॉन कंसंट्रेशन की एपी, इसका अगर मैं रेसिप्रोकल ले लूं तो ये जरूर क्या फॉर्म कर रहा होगा, ये आप लोगों का एचपी फॉर्म कर रहा होगा। अगर one upon concentration AP form कर रही है तो उसका रेसिप्रोकल, वन अपॉन कंसंट्रेशन का रेसिप्रोकल बोलो क्या तैयार कर रहा होगा, एचपी तैयार कर रहा होगा। तो वन अपॉन कंसंट्रेशन का रेसिप्रोकल बोलो क्या होता है, कंसंट्रेशन ही तो होता है। वन अपॉन कंसंट्रेशन का reciprocal will be concentration, one upon two का reciprocal will be two, one by three का थ्री, तो वन बाई कंसंट्रेशन का concentration, so concentration will form आपका एचपी। तो यहाँ से ये चीज प्रूफ हो गई कि कंसंट्रेशन के जो टर्म्स होते हैं वो क्या फॉर्म करते हैं, एचपी फॉर्म करते हैं। सिर्फ पता होना चाहिए, इससे आपको कोई ऐसा नहीं है कि मैथ्स वैथ्स आपसे कोई करवाने बैठ गया है, आप लोगों को मैथ्स पढ़नी पड़ रही है अभी केमिस्ट्री के बीच में एपी जीपी एचपी लगाना पड़ रहा है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, बट स्टिल आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ तक एक बातचीत हो गई। नेक्स्ट बातचीत क्या है, नेक्स्ट बातचीत ये है कि जैसे हमने टी हाफ के बारे में बातचीत की, हमको पता था कि हम टी हाफ के बारे में ये पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं, हमें पता चल गया कि इस रिएक्शन का जो टी हाफ होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वगैरह वगैरह, ये सब तुम लोगों ने जान लिया। खैर अभी एक चीज़ तुमको और जाननी है सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स में, वो ये कि अगर आपके पास एक सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स दी हो और अगर मैं कहूँ कि सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को कंप्लीट होने में कितना वक्त लग रहा है, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स की रिएक्शन को कंप्लीट होने में कितना वक्त लग रहा है, अगर हम इस बारे में बातचीत करें तब आपका क्या जवाब होगा। तो शायद तुम्हें याद होगा कि जब हमने फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ी थी तब फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में हमारी बातचीत किस प्रकार से चल रही थी।
कि फ़र्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स तो एक ऐसी रिएक्शन है जो कभी कंप्लीट ही नहीं होती, बराबर, यही बातचीत चल रही थी हमारी। फिर सेकेंड हमने ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन पढ़ी, फिर उसमें हमारी बातचीत क्या चल रही थी कि ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन में आपकी जो आ, क्या कहते हैं रिएक्शन जो है वो ऑलमोस्ट दो हाफ़ लाइफ के बाद कंप्लीट हो जाती है, क्योंकि जो टी हंड्रेड परसेंट है वो टी फिफ्टी परसेंट वाले टाइम का क्या होता है, डबल होता है, यानी कि वो कंप्लीट होती है, ऐसा हम लोगों ने बातचीत की थी। किसमें, आप लोगों के ज़ीरो ऑर्डर काइनेटिक्स में। अब बातचीत चल रही है सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के बारे में, तो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स के बारे में आपका क्या कहना है? तो सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स में कमेंट करने से पहले एक काम करते हैं, एक रिलेशनशिप डिराइव कर लेते हैं किसके बीच में, आप लोगों के टी फिफ्टी परसेंट और लेट से टी सेवेंटी फाइव परसेंट के बीच में, या T eighty percent ninety percent जिसके बीच में कम करवाना है उसके बीच में करवा लो। चलो देखो कितना आता है। जब मान लेते हैं हम लोग बात करते हैं फिफ्टी परसेंटेज की, तो फिफ्टी परसेंटेज का मतलब पचास परसेंट रिएक्शन हो गई, तो बोलो बची कितनी, पचास ही बची होगी ना, तो बची वाली कितनी है, बची वाली आपके पास ए नॉट अपॉन टू है, राइट, यानी कि मैं वन अपॉन एटी की जगह क्या लिख सकती हूँ, A naught upon two equal, अच्छा माइनस में one upon A naught equal to बोलो कितना, के टी, के टी की जगह यहाँ लिख दिया फिफ्टी परसेंट। सॉल्व कर लो, तो सॉल्व तो अभी अभी किया था हमने, क्या आएगा आप लोगों का वन अपॉन ए नॉट, अच्छा और यहाँ पे के भी लिख लो इक्वल टू टी किसका, फिफ्टी परसेंट का, मतलब पचास परसेंट रिएक्शन को कंप्लीट होने के लिए इतना समय लगता है। अब एक काम करते हैं, जरा ये बताइए कि अगर आप ये चाहते हो कि रिएक्शन लेट से 80 परसेंट कंप्लीट हो जाए, या फिर कोई दूसरा नंबर भी ले सकते हो, मर्जी तुम्हारी है, चलिए 75 परसेंट वाला नंबर ले लेते हैं। अगर रिएक्शन 75 परसेंट कंप्लीट हो गई है, इसका मतलब वो पर्टिकुलर रिएक्शन कितनी इनकम्प्लीट है, मतलब कितनी बाकी है, पहले तो आप उस पर बात करो। तो अगर कोई रिएक्शन 75 परसेंट कंप्लीट हो गई है, इसका मतलब वो रिएक्शन 25 परसेंट अभी भी बोलो क्या है, बाकी है। और 80 में हम बाकी वाली ही लेते हैं, ठीक है, 80 में हम लोग क्या करते हैं, बाकी वाली ही लेते हैं। तो बाकी कितनी है, इनिशियल के रिस्पेक्ट में ए नॉट अपॉन फोर बाकी है, है ना, ए नॉट अपॉन फोर बाकी है, three times of A naught upon four तो क्योंकि खर्च हो गई, ओके। तो क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकती हूँ, वन अपॉन कितना आपका ए नॉट अपॉन कितना four is equals to one upon A naught, अच्छा माइनस है यहाँ पे बीच में, equal to K T seventy five percent, बराबर कितना आया K T seventy five percent. Solve वगैरह कर लीजिए, कितना आ जाएगा, थ्री टाइम्स ऑफ अपना ए नॉट अपॉन में बोलो कितना के इज इक्वल्स टू आपका टी सेवेंटी फाइव परसेंट। ये आ गया हमारे पास टी सेवेंटी फाइव परसेंट का फॉर्मूला।
ऐसे पेपर में आपको अलग अलग टाइम पीरियड पूछे जा सकते हैं, बट मेरा एम अभी ये है कि टी फिफ्टी परसेंट वाले टाइम को टी सेवेंटी फाइव परसेंट वाले टाइम के साथ कंपेयर किया जाए। तो जब आप टी फिफ्टी परसेंट वाले समय को टी सेवेंटी फाइव परसेंट वाले समय के साथ कंपेयर करें तो आपको ये दिखा कि ए not upon के, ठीक है, और ये कितना है three times of A naught upon K. अच्छा मैंने एक मिनट रुको, ए नॉट को ऊपर गलत जगह लिख दिया है, इसको ठीक कर लेने दो, ठीक है, यहाँ पर वन और यहाँ पे ए नॉट। तो आपने क्या देखा, ये टर्म और ये टर्म तो उड़ गई है ना। अच्छा, और इससे क्या शिक्षा मिली कि आपका जो T fifty percent is equals to upon में लिख लेते हैं T seventy five percent equal to कितना आ रहा है आपके पास, ये आ रहा है वन अपॉन थ्री, यानी कि टी सेवेंटी फाइव परसेंट आपके थ्री टाइम्स होगा टी फिफ्टी परसेंट के, समझ रहे हो, थ्री टाइम्स हो जाएगा। और जरा एक अपने नोट्स कॉपी के पन्ने पलटो, मैंने फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में क्या लिखवाया था तुम लोगों को, मैंने फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में लिखवाया था, चलो मैं ही दिखा देती हूँ, खैर कहाँ गया हमने, अगर मैंने डिलीट नहीं किया होगा तो मिल जाएगा, नहीं यार डिलीट कर चुकी हूँ मैं, चलो जाने दो कोई दिक्कत नहीं। तो उसमें हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया है कि 75% रिएक्शन को कंप्लीट होने के लिए I think वहाँ, अ, डबल टाइम लगता था, और फिर 80% कंप्लीट होने के लिए 3.3, 6.6, 9.9 ऐसी कुछ लिखवाया था। यहाँ तो 75 को डबल छोड़ो ट्रिपल टाइम लग रहा है। तो ऐसे में अगर तुम ये एक्सपेक्ट करोगे सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स से कि वो कंप्लीट कब तक होगी, है ना, अगर तुम सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स से ये एक्सपेक्ट करोगे कि तुम कंप्लीट कब तक होगी, तो अगेन फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स के जैसे जो आपकी सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है ये कभी भी कंप्लीट नहीं होती है, ठीक है, never goes to completion, never goes to completion, ये कभी भी क्या नहीं होती है आप लोगों की, कंप्लीट नहीं होती है, कभी भी नहीं होती। और इसको कंप्लीट होने के लिए जो टाइम रिक्वायर्ड होता है वो कितना होता है, इन्फिनिटी। यहाँ से साफ साफ दिख रहा है, अगर 75 को ट्रिपल चाहिए, थ्री टाइम्स चाहिए 50% के, तो ऑब्वियस है कि फिर ऐसे केस में उसको कंप्लीट होने के लिए तो पता नहीं कितना ज़्यादा चाहिए होगा। तो इसीलिए सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स भी फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स के जैसे ही कंप्लीट नहीं होती, ठीक है। फिर आपको वेरियस वेरियस कर्व्स इस सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स में प्लॉट करने के लिए बोले जा सकते हैं, तो उन वेरियस कर्व्स के बारे में बात कर लेते हैं। मैं केस टू भी डिस्कस करूंगी, बट पहले कर्व्स के बारे में बात कर लेते हैं। ग्राफ नंबर टू में आ जाओ, ग्राफ नंबर टू क्या, सॉरी ग्राफ नंबर वन में आ जाओ कि देखो ग्राफ नंबर वन क्या है, किस तरीके का ग्राफ आपको पूछा जा सकता है। तो एक कर्व जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है वो होता है टी हाफ वर्सेस आप लोगों के किसका कर्व, इनिशियल कंसंट्रेशन का कर्व। तो वाई एक्सेस पे टी हाफ, आपकी एक्स एक्सेस पे इनिशियल कंसंट्रेशन यानी कि ए नॉट।
तो कर्व बनाने के लिए इक्वेशन पता होनी चाहिए, तभी तो कर्व बनेगा। तो टी हाफ का इनिशियल कंसंट्रेशन के साथ कैसा रिलेशनशिप है हम सब जानते हैं, बताओ आप लोगों का इनवर्स का रिलेशनशिप है, बराबर, यही तो फॉर्मूला है ना आपका। T half is equals to आपके पास कितना, one upon A naught times of K. आप टी हाफ को प्लॉट कर रहे हो वाई एक्सिस में और ए नॉट को प्लॉट कर रहे हो एक्स एक्सिस में। ध्यान रखना ए नॉट को प्लॉट कर रहे हो, वन अपॉन ए नॉट को नहीं। मैं वन अपॉन ए नॉट भी प्लॉट करके बता दूंगी कैसा दिखता है, but one upon A naught को नहीं, ए नॉट को। तो इनके बीच में कैसा रिलेशनशिप हुआ, ये हो गया वाई और ये हो गया आपका ए नॉट, आपका एक्स इनवर्स। और इनवर्स वाले ग्राफ कैसे दिखते हैं ये मैंने तुम लोगों को पहले बताया है। खैर गेशियस स्टेट जब पढ़ाया था, ठीक है, तो गेशियस स्टेट पढ़ाते वक्त बताया है कि इनवर्स के ग्राफ कैसे दिखते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, यानी कि ये ऐसे दिखेंगे, ठीक है। लेकिन अगर मान के चलिए, मान के चलिए यही सेम कर्व मैं आपको ऐसा प्लॉट करने को कह दूं, बताओ, ये आपकी वाई एक्सिस जिसमें आप टी हाफ प्लॉट करेंगे, या आपकी एक्स एक्सिस जिसमें आप one upon A naught plot करेंगे, यानी कि इनिशियल कंसंट्रेशन का रेसिप्रोकल, ठीक है। तो क्या अभी भी कर्व सेम आएगा क्या? बिल्कुल नहीं। क्या है हमारे पास formula? Formula is T half is equals to one upon A naught into में के। अब देखो ये जो टी हाफ है ये कहाँ प्लॉट हो रहा है, वाई पर, और ये जो पूरा का पूरा वन अपॉन ए नॉट है, पूरा का पूरा जो वन अपॉन ए नॉट है ये कहाँ प्लॉट हो रहा है, इस बार एक्स एक्सिस पे। पिछली बार क्या प्लॉट हो रहा था, सिर्फ ए नॉट, इस बार क्या प्लॉट हो रहा है, वन अपॉन ए नॉट, है ना। तो ऐसे में क्या ये इक्वेशन इस फॉर्मेट की है, y equal to M x वाले फॉर्मेट की, बिल्कुल। जहां पे आप लोगों के पास m क्या है, m यहाँ पर आपका कितना है, वन बाई के, यानी कि इस बार अगर आपने टी हाफ का वन अपॉन ए नॉट के साथ अगर ग्राफ प्लॉट किया तो ये कैसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। और इस पर्टिकुलर ग्राफ का अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इसका जो स्लोप है आपका टैन थीटा के बराबर हो सकता है, जहाँ पे ये एंगल आपका थीटा है, y two minus y one upon x two minus x one के बराबर हो सकता है, और अल्टीमेटली वन अपॉन के के बराबर हो सकता है। मतलब आपको रिएक्शन का वहां से अल्टीमेटली क्या मिल जाएगा, के मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए वन अपॉन ए नॉट और ए नॉट दोनों को प्लॉट करने से डिफरेंस क्रिएट हो गया। खैर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, मतलब नेक्स्ट ग्राफ की तरफ, ग्राफ नंबर तीन। ग्राफ नंबर तीन हमसे क्या पूछा जा सकता है? ये ग्राफ मेरा पर्सनली फेवरेट है, क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ एक लाइन प्रोड्यूस करते हैं हम लोग, मतलब जिनमें लाइन बनानी हो यार वो ग्राफ का तो मजा ही अलग है ना। Y equal to M x, y equal to M x plus c वाले ग्राफ सबको पसंद आते हैं क्योंकि ज़्यादा भेजा नहीं फ्राई करते और हमको ज़्यादा ध्यान भी नहीं रखना पड़ता कि किसमें क्या प्लॉट करना है। खैर चलिए, आपको वाई एक्सिस में अभी मैंने प्लॉट करने को कह दिया रेट, आप रेट प्लॉट करिए। और मैंने एक्स एक्सिस में आपको कहा प्लॉट करने के लिए कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन का स्क्वायर ध्यान रखना कंसंट्रेशन नहीं बोला है कंसंट्रेशन का स्क्वायर बोला है। तब क्या होगा? पहले किसी भी ग्राफ को प्लॉट करने से पहले उसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, तभी तो ग्राफ प्लॉट होगा। तो हम सभी जानते हैं rate is equals to K times the concentration का स्क्वायर होता है, राइट। यानी कि मैं अगर रेट को वाई एक्सिस से प्लॉट कर रही हूँ कंसंट्रेशन के स्क्वायर को, यानी कि इस पूरी की पूरी आपकी क्या कहते हैं इस क्वांटिटी को अगर मैं एक्स एक्सिस पे प्लॉट कर रही हूँ स्क्वायर इंक्लूड करके, ठीक है, तो यानी कि y equal to M x वाले फॉर्मेट का कर्व हो गया अगेन, ठीक है। तो इसका अगेन लाइन मतलब इसका ग्राफ कैसा बनेगा, ये स्ट्रेट लाइन के जैसा बनेगा। और यहाँ से अगर मैं इस एंगल को आपका थीटा एंगल कह दूं तो मैं ये लिख सकती हूँ कि स्लोप is equals to आपका कितना, theta tan theta is equals to वही y two minus y one upon x two minus x one, या फिर यहाँ से अगर मैं कंपेयर करूँ तो स्लोप आप लोगों का किसके बराबर आ रहा है, के के बराबर आ रहा है। ये आप लोग एक कर्व यहाँ से प्लॉट कर सकते हो। इवन हो सकता है ना कि आपका जो टीचर है आपको ये कर्व कुछ इस तरीके से प्लॉट करने को भी कह दे, खैर कि आप रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का कर्व प्लॉट करिए। किसका कर्व प्लॉट करिए, रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का। रेट वर्सेस कंसंट्रेशन, अभी मैंने रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का स्क्वायर किया है, अब आपको रेट वर्सेस कंसंट्रेशन का कर्व प्लॉट करने को बोले, फिर क्या करेंगे हम, क्या सेम वही कर्व दिखेगा जैसा ऊपर बनाए हैं? कतई नहीं। आप एक्स एक्सिस पे या वाई एक्सिस में कंसंट्रेशन लेते हैं कि कंसंट्रेशन का स्क्वायर लेते हैं, इससे फ़र्क पड़ता है। देखिए कैसे फ़र्क पड़ता है, ध्यान से देखते हैं। फॉर्मूला तो देखो वही रहेगा क्योंकि फॉर्मूला तो एक ही है ना, वो तो ना चेंज होगा। R equal to K times the concentration का square. But now the picture is, आप आर को ले रहे हैं वाई एक्सिस पर, ठीक है, इक्वल टू के, आपका जो वो स्क्वायर ब्रैकेट यानी कि जो कंसंट्रेशन है आप सिर्फ उसको एक्स एक्सिस पर ले रहे हैं, उसके ऊपर के जो स्क्वायर है आप उसको एक्स एक्सिस में ना ले रहे हो, यानी कि ये जो कर्व है ये y equal to K times of x square वाले फॉर्मेट का है। या फिर मैं ऐसा कहूँ, ये जो आप लोगों का कर्व है, आपने अगर शायद मैथ्स में पैराबोला वगैरह इन सब की इक्वेशंस अगर डील की है तो पढ़ा होगा y square equal to four times of a x, y square equal to minus four a x, x square equal to four times of a y, x square equal to minus four times of a y. ये इस टाइप के कर्व्स देखे होंगे मैथ्स में। या फिर मैं बता दूं, ये एक वेरिएबल आपका डिग्री वन का है और एक वेरिएबल आपके डिग्री टू का है, तो ऐसे केस में अगर आपको कर्व बनाना हो तो वो पैराबोला होता है। वो कौन होता है? पैराबोला। पैराबोला मतलब कटोरी, ठीक है। अच्छा, तो ये कर्व फिलहाल आप लोगों का कैसा बनेगा, ये इस फॉर्मेट का बनेगा। अरे यार कटोरी अधूरी रह गई मेरी, I think दो मिनट, दो मिनट रुको, इसको चार्ज करना पड़ेगा।
ठीक है, बना लेना उसको ऊपर की तरफ। अच्छा, अब मैंने उसी तरफ पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही मैंने क्यों कटोरी बनाई, नीचे की तरफ क्यों नहीं, लेफ्ट की तरफ क्यों नहीं, राइट की तरफ ही क्यों? वो एक्चुअली पैराबोला की इक्वेशंस होती हैं, है ना, कि अगर कोई कर मतलब इक्वेशन अगर y square equal to four a x वाले फॉर्मेट की है तो ऐसा बनेगा, x square equal to four a y वाले फॉर्मेट की है तो ऐसा बनेगा वगैरह। तो आप उसके अकॉर्डिंग बनाते हो। वैसे ये वाली चीज़ I think area under the curve maths में एक टॉपिक होता है, इंटीग्रेशन के बाद होता है I think AOD वगैरह के बाद आता है, वहाँ पे भी हम लोगों को एरिया अंडर द कर्व में हम कर्व्स बनाते हैं, तो उस वक्त भी आपको कर्व्स के बारे में आइडिया होना चाहिए। तो ये इसीलिए इस फॉर्मेट का है, इसीलिए ऐसा दिख रहा है। देखो ये आप लोगों की चीज़ जो है वो कुछ इस प्रकार की दिखेगी, ठीक है, डन। ये ऐसी, ये हमारा कर्व है, डन, ये हमारा कर्व है। तो देखो कंसंट्रेशन लेने से और कंसंट्रेशन का स्क्वायर लेने से कितना ज़्यादा आप लोगों को क्या देखने को मिल गया, फ़र्क देखने को मिल गया। ग्राफ नंबर पाँच में आ जाए, ठीक है, ग्राफ नंबर पाँच क्या कहता है उस पर भी बात कर लेते हैं। लेट से आप लोगों के पास वाई एक्सिस है, मैंने तुमसे कहा कि वाई एक्सिस में आप कंसंट्रेशन को रखिए। अच्छा सुनना, वाई एक्सिस में किसको रखा है, कंसंट्रेशन को रखा है, और जो एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस में हमने किसको रख लिया है, टाइम को रख लिया है। अब आपको कर्व प्लॉट करने को बोला गया कि बताइए कर्व क्या होगा। अब देखो कंसंट्रेशन वर्ड से कुछ समझ में नहीं आता है, भैया किसकी कंसंट्रेशन चाहिए तुझको, रिएक्टेंट की चाहिए कि प्रोडक्ट की चाहिए? क्योंकि अगर आप रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में कर्व बना रहे हैं तो अलग बनेगा, प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में बना रहे हैं तो अलग बनेगा, दोनों के रिस्पेक्ट में सेम तो बनेगा नहीं ना, क्योंकि रिएक्टेंट समय के साथ साथ कम होती जाती है और प्रोडक्ट धीरे धीरे क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। तो फिलहाल मेरे को नहीं बताया गया कि वो किसके रिस्पेक्ट में बोलना चाह रहा है, तो चलो मैं दोनों के रिस्पेक्ट में बना देती हूँ। तो कंसंट्रेशन अगर मैं रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में बनाऊँ तो रिएक्टेंट की इनिशियल कंसंट्रेशन तो हाईएस्ट रही होगी ए not let से, और समय के साथ साथ वो धीरे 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 डिक्लाइन होगी, ठीक है। और समय जब शून्य था तो उस वक्त जो आप लोगों का प्रोडक्ट था उसकी कंसंट्रेशन कैसी रही होगी, जीरो, और समय के साथ साथ प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बोलो क्या हो रही होगी, बढ़ रही होगी। So this is my curve for the concentration versus time for reactant and this is my curve for concentration versus react, uh, time for the case of product. तो कंसंट्रेशन वर्ड से कुछ समझ नहीं आता है, आप किसकी कंसंट्रेशन के बारे में बात कर रहे हो आपको पहले वो स्पेसिफाई करना पड़ता है, ठीक है, बराबर, आपको पहले वो स्पेसिफाई करना पड़ता है। जब आप उसको स्पेसिफाई करते हो तब आप कर्व प्लॉट कर सकते हो। अच्छा चलिए ग्राफ नंबर छः की तरफ आते हैं। देखो मैं जितने ग्राफ बनाकर दे रही हूँ या कोई दूसरा इंसान जितने ग्राफ बनाकर दे रहा है एग्जैक्टली उतने ही कर्व्स आपको पेपर में पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है मैंने तुम्हें मान लेते हैं कंसंट्रेशन के स्क्वायर वाला कर्व बनाकर नहीं दिया होता, फिर ऐसे केस में क्या ऐसा ज़रूरी है कि पेपर में कंसंट्रेशन के स्क्वायर वाला कर्व आपको पूछा नहीं जा सकता है? पूछा जा सकता है। तो उसके लिए जो तुम्हारे बेसिक्स होते हैं ना, वो पता होना तुम्हारे लिए बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, चलिए आ जाओ नेक्स्ट वाला कर्व। इसमें आपको वाई एक्सिस में रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन लेनी है, लेकिन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन का रेसिप्रोकल लेना है। ऊपर हमने क्या लिया था, मैंने वहाँ पे सिर्फ कंसंट्रेशन कहा था, लेकिन अगर मैं रिएक्टेंट का ब्लू वाला कर्व देखूँ तो ब्लू वाला कर्व आपको देखो ऐसा डीके होता हुआ दिख रहा था। अब यहाँ पे मैं वन अपॉन रिएक्टेंट ले रही हूँ, वन अपॉन रिएक्टेंट, ठीक है, या वन अपॉन कंसंट्रेशन अगर हम ले रहे हैं, वन अपॉन कंसंट्रेशन अगर हम ले रहे हैं, तो वन अपॉन कंसंट्रेशन का कर्व अगर तुमसे मैं प्लॉट करने को कहूँ तब तुम कैसे प्लॉट करोगे वन अपॉन कंसंट्रेशन का कर्व? तो वन अपॉन कंसंट्रेशन यानी कि एटी कितना बचा, रिएक्टेंट कितना बचा। तो चलो बताओ क्या होता है, one upon A T is equals to K T आपका minus one upon A naught, not minus plus, ठीक है। इसको प्लॉट करना चाह रही हूँ मैं वाई पर, ज़रूरी नहीं है वन अपॉन कंसंट्रेशन आए, ऐसा भी आ सकता है वन अपॉन ए टी भी लिख कर आ सकता है, है ना। और इसको प्लॉट करना चाह रहे हो आप एक्स पर, तो यानी कि ये basically y equal to M x plus C वाला कर्व है। अच्छा, जहाँ पे आप लोगों को स्लोप कितनी दिख रही है, जहाँ पे अगर मैं दोनों इक्वेशन को कंपेयर करूँ तो आप लोगों को स्लोप कितनी दिख रही है, स्लोप के बारे में कमेंट करो। स्लोप यहाँ पे आप लोगों को के के बराबर दिख रही है और ऊपर से वो स्लोप आपको कैसी दिख रही है, पॉजिटिव। इसका मतलब ग्राफ इंक्रीजिंग नेचर का है, बढ़ता हुआ ग्राफ है। और यहाँ पे आपको वाई इंटरसेप्ट ये कितना देखने को मिल रहा है, वाई इंटरसेप्ट की वैल्यू यहाँ पे देखने को मिल रही है वन अपॉन ए not, यानी कि ये कर्व कैसा दिखेगा, समथिंग लाइक this दिखेगा। और यहाँ से लेकर, यहाँ से लेकर इस ओरिजिन तक का ये जो गैप है ये किस चीज को इंडिकेट कर रहा है, ये वन अपॉन ए not की वैल्यू को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। और अगर थीटा एंगल मतलब थीटा बनाना है मुझे तो थीटा मैं कैसे बनाऊंगी, ये एक लाइन ड्रॉ कर लो parallel to positive X axis, ठीक है, और फिर ये एंगल कितना बन रहा है, बराबर। ये ऐसा नहीं कि इसको पीछे लेकर जा रहे हैं और फिर थीटा निकाल रहे हैं, वो नहीं। हम जब स्लोप के लिए जब थीटा डिफाइन करते हैं तो वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ उसने कितना डिग्री बनाया है हम वो डिफाइन करते हैं, ठीक है, हम उसको डिफाइन करते हैं। तो देयरफॉर आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा चेंज क्रिएट करना पड़ेगा, ये वाला चेंज आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें रहती हैं जो तुमको पता होनी चाहिए। तो ये मैंने सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स को लेकर सारी बातचीत तुम्हारे साथ कर ली केस नंबर वन को लेकर। अब हम लोग आते हैं केस नंबर टू के बी पार्ट पर। ये सारी बातचीत केस नंबर वन पे and even case number two का जो ए पार्ट था, जिसमें हम ये मान के चल रहे थे कि दोनों की कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स की सेम है, ये उनके लिए वैलिड थी।
ठीक है। बट राइट now अब हम लोग केस नंबर टू के डिस्कशन की तरफ मूव कर रहे हैं, उसके बी पार्ट पर, जहाँ पे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों की कंसंट्रेशन को हम लोग सेम, सॉरी, रिएक्टेंट्स की दोनों कंसंट्रेशन को हम लोग सेम नहीं मान रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे ये दोनों की रिएक्टेंट्स की जो कंसंट्रेशन है इनको हम लोग कैसा रख रहे हैं, अलग-अलग रख रहे हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी एक सबसे ज़रूरी चीज़ है, अभी फ़िलहाल मैं जो डेरिवेशन कर रही हूँ, इस डेरिवेशन को करते वक्त हमने कुछ पर्टिकुलर नियम बनाए हैं। ये पर्टिकुलर नियम क्या है, पहले इस पे बातचीत कर लेते हैं। नियम नंबर एक हमारा ये है कि हम ए और बी दोनों की कंसंट्रेशन अलग ले रहे हैं, ओके ठीक है, लेकिन दोनों के कंसंट्रेशन के बीच में बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं होना चाहिए। मतलब एक की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा और एक की कंसंट्रेशन बहुत कम, ऐसा नहीं, ठीक है। यानी कि थोड़ा बहुत गैप रहा तो चलेगा, बट बहुत बड़ा लार्ज डिफरेंस नहीं, ये नहीं चलेगा, ठीक है। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि अगर वैसा हुआ तो फिर वो सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स में आ जाते हैं हम लोग, तो उसका केस हम कल डिस्कस करने वाले हैं, इसीलिए बोल रही हूँ ऐसा नहीं चलेगा। तो पॉइंट नंबर वन यहाँ पे हम लोगों को क्या डिफरेंस, मतलब बातचीत करनी है कि जो कंसंट्रेशन है, ठीक है, आप लोगों के दोनों रिएक्टेंट्स की ए और B should not have large difference, उनके बीच में क्या नहीं होना चाहिए, कोई बहुत बड़ा सा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, बहुत बड़ा। पॉइंट नंबर दो पे बातचीत करते हैं, जो कि I think मैंने जीरो ऑर्डर के वक्त भी बताई थी, मैं फिर से बता देती हूँ। हम जब भी कोई भी डेरिवेशन करते हैं, हर डेरिवेशन को करते वक्त हम रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री वन होगी ऐसा मान के चलते हैं, और जब तक रिएक्टेंट सिंगल होता है ना, सिंगल, तो हमें उस स्टोइकियोमेट्री से कोई खासा फर्क भी नहीं पड़ता। क्यों? मान लो कल को स्टोइकियोमेट्री रही three times of A is giving you product, तो ऊपर अभी मैंने जो भी फॉर्मूले डिराइव करवाए हैं वो तो ए के लिए करवाए हैं, थ्री टाइम्स ऑफ ए के लिए तो करवाए ही नहीं है। फिर तो ऐसे में हम क्या करते हैं, रिएक्शन को थ्री से डिवाइड कर देते हैं और प्रोडक्ट के नीचे चला जाता है वो थ्री, तो देखो ए की स्टोइकियोमेट्री वन हो गई है ना। तो जब तक रिएक्टेंट अकेला होता है तब तक हमें स्टोइकियोमेट्री से कोई तकलीफ नहीं होती, क्योंकि हम उस स्टोइकियोमेट्री को डिवाइड करके हटा सकते हैं, बराबर। परंतु जब दो दो रिएक्टेंट्स आ जाते हैं, जैसा कि तुम्हें मैंने पुरानी क्लास में बताया है, जीरो ऑर्डर वाली क्लास में बताया है, तो तकलीफ आ जाती है। कैसी तकलीफ आ जाती है? दोनों की स्टोइकियोमेट्री सेम रही टू टू, तो अच्छी बात है, पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दो, दोनों की वन वन हो जानी है। बट अगर मान लेते हैं दोनों की स्टोइकियोमेट्रीज रही अलग अलग, एक की टू एक की थ्री, अब अगर तुम पूरी रिएक्शन को टू से डिवाइड करते हो तो एक ही स्टोइकियोमेट्री जिसकी टू थी वो तो बोलो क्या हो जाएगी, आप लोगों की वन हो जानी है। बट जिसकी स्टोइकियोमेट्री थ्री है क्या वो वन होगा? वो तो थ्री बाई टू हो जाएगा फिर। और हम तो डेरिवेशन ये मान के चल रहे हैं कि आपके पास स्टोइकियोमेट्री वन है, तो इसीलिए दूसरी रिक्वायरमेंट इस पर्टिकुलर डेरिवेशन की हमारी ये है कि दोनों जो रिएक्टेंट्स हैं उन दोनों रिएक्टेंट्स की जो स्टोइकियोमेट्री है, स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्टेंट्स, वो बोलो कैसी रहनी चाहिए, आप लोगों की कैसी रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। जैसे कि two times of A plus two times of B, three times of A plus three times of B, hundred times of A plus hundred times of B, ताकि मैं उसको रिएक्शन को ओवरऑल हंड्रेड से डिवाइड कर सकूँ और ताकि स्टोइकियोमेट्री वन वन हो जाए और फॉर्मूला फिर वैलिड है। अलग स्टोइकियोमेट्रीज के लिए डिफाइन नहीं है। अगर अलग स्टोइकियोमेट्रीज आ जाती हैं, जैसा कि मैंने जीरो ऑर्डर के केस में बताया था, फिर आपको दो रेट कांस्टेंट डिफाइन करने पड़ते हैं, के वन के टू। फिर आप के को के नहीं लिख सकते, उसको स्टोइकियोमेट्री के हिसाब से टू या है तो थ्री से मल्टीप्लाई करो। याद करो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स हमने परसों की क्लास में पढ़ा है, कल परसों की क्लास में, तो उस परसों करसों नरसों की क्लास में तुम्हें बताया था किस तरीके से काम होता है। बस फिर वो सब नाटक नौटंकी आ जाती है। तो ये जो फॉर्मूला भी डिराइव होने वाला है ना, ये उस फॉर्मूले की कंडीशंस है। और सबसे बड़ी कंडीशन एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑर्डर मस्ट, ठीक है, be one with respect to each reactant. इसका मतलब समझते हैं। देखिए, जी सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स का मतलब ये नहीं होता सिर्फ कि आप ये लिखो rate is equals to K times the concentration of A raise to the power one B raise to the power one, ये भी एक सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है। और अगर आप इसकी बात करोगे A raise to the power one by two और B raise to the power, चलो कितनी रख लेते हैं इसको, इसको कितना रखें, इसको रख लेते हैं थ्री बाई टू, ये भी एक सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है। जैसा कि तुमको जीरो ऑर्डर के वक्त सिखाया गया था कि ओवरऑल इनका जो एडिशन है ये इक्वल टू टू आना चाहिए, है ना, बराबर। ऐसा कोई नियम नहीं है कि दोनों के ऑर्डर सेम होने चाहिए, आप कुछ भी रखो, टोटल एडिशन लेकिन टू आना चाहिए। फिर ऐसे में तो कितने सारे पॉसिबल केसेस बन जाएँगे। एक फॉर्मूला आप इसको लेकर भी डिराइव कर सकते हो, एक फॉर्मूला आप इस कंडीशन को लेकर डिराइव कर सकते हो, एक फॉर्मूला किसी दूसरे स्टूडेंट के अकॉर्डिंग डिराइव कर सकते हो, तीसरा फॉर्मूला किसी चौथे स्टूडेंट के अकॉर्डिंग डिराइव कर सकते हो। तो ऐसे में तो मैं फॉर्मूला डिराइव करते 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 पागल हो जाऊँगी। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर फॉर्मूला को जब हम डिराइव कर रहे हैं तो हम ये मान के चल रहे हैं कि रिएक्टेंट्स की जो ऑर्डर है ईच वो कितनी है, वन वन है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला तभी वैलिड होगा जब आपको इस प्रकार का कोई रेट लॉ देखने को मिलेगा, अन्यथा ये फॉर्मूला आपका वैलिड नहीं है, ठीक है। चलिए डिराइव करते हैं इस फॉर्मूले को। मान के चलिए आप लोगों के पास दो रिएक्टेंट्स हैं, एक है ए एक है बी, दोनों की स्टोइकियोमेट्री सेम, ठीक है, प्रोडक्ट बना लिए वन वन। अगर स्टोइकियोमेट्री वन वन ना होती, लेट से थ्री थ्री होती, तो मैं पहले क्या करती, पूरी इक्वेशन को थ्री से डिवाइड करती, इसको मैं ताकि ए प्लस बी और इसको प्रोडक्ट बाय थ्री बना लेती। इसीलिए वहाँ पे स्टोइकियोमेट्री सेम रखना ज़रूरी था ताकि हम लोग उसको डिवाइड कर सकें, ठीक है, डिवाइड कर सकें, इसलिए। चलिए आगे, अब जब हम बात कर रहे हैं रिएक्शन जब जस्ट शुरू हुई है, तो जब रिएक्शन जस्ट शुरू हुई है तो जब शुरू हुई वाले फ़ेज़ में ए की कुछ कंसंट्रेशन होगी, आप लोगों के बी की कुछ कंसंट्रेशन होगी। लेट से ए की कंसंट्रेशन कितनी है आप लोगों की ए नॉट और बी की कंसंट्रेशन लेट से कितनी है बी नॉट, और प्रोडक्ट उस वक्त तो ज़ीरो रहेगा। जब कुछ समय बीत गया, यानी कि जब हम टी इक्वल टू टी पर पहुँच गए, तब उस वक्त ए नॉट में से एक्स खर्च हो गया होगा, बी नॉट में से एक्स खर्च हो गया होगा और यहाँ पर आप लोगों का एक्स बन गया होगा। खैर प्रोडक्ट के बारे में तो हमारा कुछ काम है नहीं, तो हम प्रोडक्ट के बारे में नहीं लिखेंगे। अब तुम्हें रेट लिखना है, तो रेट लिखना तो तुम जानते हो, रेट डिफरेंशियल के फॉर्म में लिखोगे, ठीक है, किसके फॉर्म में लिखोगे, डिफरेंशियल के फॉर्म में रेट लिखोगे। अच्छा ठीक है, लिखिए मैडम, डिफरेंशियल के फॉर्म में रेट लिखिए। और एक रेट होता है रेट लॉ के अकॉर्डिंग रेट लिखना, दोनों तरीके होते हैं ना, एक डिफरेंशियल के फॉर्म में रेट लिखिए और एक तरीका होता है किसके फॉर्म में रेट लिखने का, रेट लॉ के फॉर्म में रेट लिखने का। तो हमें दोनों तरीकों के बारे में बात करना है। चलो, तो अगर मैं डिफरेंशियल के फॉर्म में लिखूं तो मुझे दिक्कत हो जाएगी, ए नॉट के टर्म्स में लिखूं कि बी नॉट के टर्म्स में लिखूं, तो इसीलिए हम उस रेट को लिखते हैं एक्स के टर्म्स, मतलब कितना चेंज होता जा रहा है, एक्स मतलब कितना चेंज हुआ, कितना गायब हुआ, तो बेसिकली कितना गायब हुआ पर यूनिट टाइम। तो इसको हम लोग ऐसे डिफाइन कर लेते हैं कि डी एक्स अपॉन में डी टी, माइनस लगा दो क्योंकि रिएक्टेंट्स कम हो रहे हैं ना, इक्वल टू के टाइम्स आप लोगों का ए नॉट माइनस एक्स और यहाँ पर बी नॉट माइनस एक्स बराबर। अब आपको इंटीग्रेट करना है तो इंटीग्रेट करने से पहले आप लाइक टर्म्स एक तरफ ले आओ, डी एक्स अपॉन में यहाँ पर ए नॉट माइनस एक्स और यहाँ पे बी नॉट माइनस एक्स और यहाँ पे equal to minus of K times of आपका डी टी। तुम्हारी मर्जी है तो माइनस को लेफ्ट साइड भी, भी रख सकते थे, तुम्हारी चॉइस है, ऐसा नहीं है कि मैं माइनस को राइट साइड लाई हूँ तो तुम्हें भी राइट साइड लाना पड़ेगा। लिमिट्स के बारे में तो तुम जानते ही हो, ये जीरो से लेकर आप लोगों की कहाँ तक हो जाएगी, टी तक हो जानी है। और अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड की लिमिट्स के बारे में बात करूँ तो ये ए नॉट से ए टी मत कर देना गधे के जैसे। ए नॉट से ए टी लिमिट्स हम तब करते थे जब हम इंटीग्रेट डी ए के रिस्पेक्ट में करते थे, यहाँ पे इंटीग्रेट डी एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, समझ रहे हो। तो जब रिएक्शन शुरू हुई थी तब तो एक्स जीरो ही रहा होगा ना, तब तो कुछ खत्म ही नहीं हुआ प्रोडक्ट में। अच्छा, और जब after some interval of time ये चीज़ कितनी हो गई आप लोगों की, एक्स हो गई। अब ध्यान से सुनिए, इंटीग्रेशन की जो पूरी स्टेप्स है आपको याद रखने की कोई आवश्यकता नहीं है कि अरे यार इंटीग्रेशन पूरा याद रखेंगे क्या, कोई नीड नहीं आपको इंटीग्रेशन की स्टेप्स याद रखने की। इसको पूरी तरीके से जब इंटीग्रेट कर लेते हैं तो इंटीग्रेट कर लेने के बाद आप लोगों की गोदी में एक फॉर्मूला आता है, वो फॉर्मूला आपको याद रखना है बस, और कुछ नहीं। अब हम आते हैं इसके डेरिवेशन में, तो डेरिवेशन में फटाफट बता देती हूँ। लेट से अगर किसी को वो पॉइंट नहीं समझ में आ रहा है तो उसकी मैथ्स कमज़ोर है, वो इंसान अपने मैथ्स को पार्ट वाले को फिर स्किप कर सकता है। खैर, राइट साइड इंटीग्रेट भी कर दिया, राइट साइड लिमिट्स भी पुट कर दी, everybody knows the answer would be minus of K T.
डन। चलिए बढ़िया है। अच्छा, लेफ्ट साइड की तरफ आ जाते हैं। लेफ्ट साइड वाले पार्ट को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। खैर तो लेफ्ट साइड वाले पार्ट में आ जाओ, उसको इंटीग्रेट करो बड़ी ही श्रद्धापूर्वक, उसका इंटीग्रेशन आपको परफॉर्म करना है। बताइए क्या हो जाएगा इसका इंटीग्रेशन। यहाँ पर वन अपॉन ए नॉट, अरे यार one upon A naught minus में बी नॉट, फिर इंटीग्रेट आपका ए नॉट माइनस एक्स माइनस में B naught minus x upon में यहाँ पे कितना आ जाना है ए नॉट माइनस एक्स और यहाँ पे B naught minus x. Done, ठीक है। मैं अगेन कह रही हूँ इंटीग्रेशन अगर तुम्हें नहीं बनता है कोई दिक्कत नहीं है, उसको भूल जाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्योंकि कैसा है ये क्लास मैथ्स की तो चल नहीं रही है कि खैर तुम्हें मैथ्स समझाने बैठ गए, और ज़रूरत भी नहीं है ना इसको समझाने की, इसीलिए लिमिट्स ज़ीरो से लेकर एक्स, पहला बी नॉट माइनस एक्स और ए नॉट माइनस एक्स, इस पर सेपरेट आउट कर लेते हैं। तो ये चीज़ हो जाएगी one upon B naught minus x dot d x minus में इंटीग्रेशन के लिमिट ज़ीरो से लेकर एक्स आप लोगों का one upon A naught minus x और यहाँ पे डी एक्स। अच्छा, इक्वल टू में के टी तो ऑब्वियस है कि होगा ही होगा। फिर यहाँ से के की वैल्यू को वहीं पड़े रहने दो, टी को भी फिलहाल वहीं पड़े रहने दो, तो टर्म आ गया one upon A naught minus में बी नॉट, ठीक है, A naught minus B naught. अच्छा, ब्रैकेट में वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स बेस ई, तो यहाँ पे भी करो कितना हो जाएगा integration, log B naught minus x हो जाएगा। लेकिन हमने एक्स किसको अज्यूम किया है, बी नॉट माइनस एक्स को, तो फिर आपको उसको क्या करना पड़ेगा, उसके डिनोमिनेटर में लिखना पड़ेगा। खैर ये चीज़ कितनी हो जाएगी, लॉग आ जाना है, लॉग के बाद ये चीज़ आएगी माइनस, ठीक है। अच्छा, माइनस में यहाँ आ जाएगा बी नॉट माइनस एक्स, ये एक माइनस पहले से है और एक माइनस और आ गया, यानी कि प्लस लॉग बेस ई वाला है, हाँ, A naught minus x. Limit सभी हम पुट करने के, कॉमन लिमिट्स है सभी में, ज़ीरो से लेकर एक्स। चलो अब लिमिट्स भी पुट कर दो। अच्छा, इक्वल टू में वन अपॉन के टी है, वो कहीं नहीं जा रहा है, one upon A naught minus B naught, यहाँ ब्रैकेट में कितना आ जाएगा आप लोगों के पास, log A naught minus x upon में B naught minus x minus में लॉग आप लोगों का ए अपॉन बी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें और क्या सिंप्लीफाई किया जा सकता है, लॉग की properties, one upon A naught minus B naught, फिर यहाँ पे आ जाएगा आप लोगों का लॉग, लॉग के बाद कितना, यहाँ पर इस चीज़ को लिख सकते हैं हम लोग आपका बी नॉट, यहाँ पे A naught minus x upon में ए नॉट और यहाँ पे बी नॉट माइनस एक्स, बराबर, ये इस तरीके से। अच्छा, मैंने यहाँ पे इसको ऐसा लिख दिया था क्या, ओके उसको ठीक कर दूँ। ये हो गया आप लोगों का, एक मिनट, ठीक है, मैंने भी तो सही लिखा है, बस मैंने इसको रेसिप्रोकल कर दिया था। खैर चलो उसको हटा देते हैं, लिख देते हैं। वन अपॉन आप लोगों का क्या आ गया formula, A naught minus B naught, ठीक है, इक्वल्स टू, अच्छा क्या इक्वल्स टू नहीं, लॉग बेस ई है, यहाँ पे ऊपर में बी नॉट और ए not minus x, और नीचे में आप लोगों का ए नॉट और यहाँ पे B naught minus x equal to K T. बस ये फॉर्मूला याद रखो। इस फॉर्मूले को लोग मॉडिफाई कर सकते हैं, जैसे कि मैंने तुम्हें जब स्टार्टिंग में फॉर्मूला लिखवाया था, कहा था ना इसको याद रखना, रिमेंबर रखना है ना, तो वो जो पॉइंट है उसकी तरीके से भी लिखा जा सकता है। मतलब जिसमें बी नॉट आगे आ जाए, ए नॉट आगे पीछे चला जाए, तो माइनस साइन क्रिएट होगा, माइनस की वजह से अंदर की जो लॉग है उस लॉग की पूरी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगी। तो आप वैसे भी याद रख सकते हो, बट ज़रूरी नहीं है कि इतने सारे टर्म्स में याद रखना, एक ही टर्म्स में याद रखो। इससे न्यूमेरिकल्स तो प्रोबेबली नहीं आते हैं, और आए भी तो बहुत ही ईजी है। आपको बस एक्स के बारे में पता होना चाहिए कि एक्स क्या होता है, ए नॉट और बी not initial concentration के बारे में आपको पता होना चाहिए और कुछ भी नहीं। और अदरवाइज इस फॉर्मूले को सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्पस के लिए डिराइव किया गया है, वो उसका पर्पस ये है कि सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स क्या होती है, ये सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स ताकि तुमको क्या की जाए, सिखाई जा सके, अदरवाइज इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ठीक है, वो सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स को सिखाने के पर्पस हेतु तुम लोगों को ये पर्टिकुलर चीज़ क्या की गई है, सिखाई गई, अदरवाइज ये चीज़ नहीं सिखाई जाती, सिर्फ सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स। तो अब सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स क्या होती है, तो फिलहाल हम लोग अभी सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स के इसमें नहीं घुसने वाले हैं, क्योंकि आज की क्लास का हमारा एम सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स था, तो फिलहाल हम लोगों ने सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स पढ़ लिया। तो इस चीज़ को हम लोग यहीं पर ओवर करते हैं और सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स के बारे में आगे आने वाली क्लासेस में बातचीत करेंगे, ठीक है। और एंथ ऑर्डर के बारे में भी हमको बातचीत करनी है, तो दोनों चीज़ें हमारी पेंडिंग है, एक आपका सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स और एक एंथ ऑर्डर काइनेटिक्स, ठीक है। ओके, तो फिलहाल इसको भी फिलहाल यहाँ रोकते हैं, कल हम लोग सूडो ऑर्डर काइनेटिक्स ही पढ़ लेंगे और साथ ही साथ में।